नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से हमारे Hindi YouTube channel HighandHighEducation में स्वागत है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं आज के इस टॉपिक पर जो मैथमेटिकल रीजनिंग से रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, और आज का टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है और इससे अक्सर परीक्षाएँ में प्रश्न पूछे जाते हैं और जहाँ जा कर के प्रश्न को हल करने में ज़्यादा समय भी लग जाता है और कभी-कभी प्रश्न हल भी नहीं हो पाते हैं। और इस प्रकार के प्रश्न लगभग ट्रिकी होते हैं और यदि इसका ट्रिक आप जानते हैं तो आप आसानी से एक या दो सेकंड में इसका हल निकाल सकते हैं। तो आइए जानते हैं इस ट्रिक के बारे में जो बेहद ही आसान है और एक बार आप जान गए तो किसी भी सवाल को आप हल कर सकते हैं। यहाँ हमने कई प्रकार के सवाल को रखा है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं पहला सवाल। एक टोकरी में कुछ फूल हैं, प्रत्येक फूलों की संख्या, प्रत्येक दिन फूलों की संख्या दो गुनी हो जाती है। प्रश्न के मेथड को समझना है कि कुछ फूल है और प्रत्येक दिन फूलों की संख्या दो गुनी हो जाती है तथा टोकरी पूरा पच्चीस दिनों में भर जाती है। कितने दिनों में भर जाती है? पच्चीस दिनों में भर जाती है। तो आधी टोकरी भरने में कितना समय लगेगा? तो ये सवाल थोड़ा अटपटा सा लग रहा है, लेकिन आप इसको ट्रिक के माध्यम से यदि बनाते हैं तो बेहद ही आसान तरीका से आप इसको हल कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं ट्रिक क्या है। सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ लिखना है कि प्रश्न कितना कहता है। तो आपको कह रहा है कि आधी टोकरी होने के लिए उसको कितना समय लगेगा। तो आधी टोकरी का मतलब हो गया कि आपका मान लीजिए ये पूरा टोकरी है तो इसका आधी कितना हो जाएगा, एक बट्टा दो। तो एक बट्टा दो होने में इसको कितना समय लगेगा, जबकि पूरा दिया हुआ है पच्चीस दिन। पूरा कितना दिन? पच्चीस दिन। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको देखना है कि बट्टा में आपका कितना आ रहा है और उसका दो का पावर कितना है। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि दो पर पावर एक है, दो पर पावर कितना है, एक है, और यही पावर हमको लेना है। तो यहाँ हम देख रहे हैं पच्चीस दिन है और ये पावर एक घटा लीजिए, इसमें से आपका आ गया चौबीस दिन। चौबीस दिन में वह टोकरी आधा भर जाएगी। आधी टोकरी भरने में चौबीस दिन लगेगा। कुछ नहीं करना है, जो भरने का जो समय सीमा दी गई है उसको देखना है कि वह कितना है। तो यहाँ आधी है तो आधी है तो इसको दो का पावर कितना, एक, तो दो का पावर एक है तो वह पावर को क्या करेंगे हम पूरा दिन में से घटा देंगे, आपका आंसर आ गया। आइए दूसरे प्रश्न को देखिए, इसके माध्यम से आप आसानी से इसको समझ जाएंगे। दूसरा प्रश्न में कह रहा है कि एक टोकरी में कुछ फूल है। इसी प्रकार का सवाल रहेगा, फल रहे फूल रहे कुछ भी रहे उसे मतलब नहीं है। प्रत्येक दिन फूलों की संख्या क्या हो जाती है, दोगुनी हो जाती है तथा टोकरी सोलह दिनों में पूरा भर जाता है। तो एक बट्टा आठ भरने में कितना समय लगेगा? वहाँ आधी था, यहाँ एक बट्टा आठ है, तो हमको कुछ नहीं करना है। पूरा कितना दिन में भर रहा है, तो हम देख रहे हैं पूरा भर रहा है सोलह दिन में। कितना दिन में? सोलह दिन में। और हमको कह रहा है कि कितना भरना है, एक बट्टा आठ। इस एक बट्टा आठ को आपको क्या करना है, तोड़ना है।
तो आप देख रहे हैं दो पर पावर कितना आ रहा है, तीन आ रहा है। और इसी तीन को आप क्या करिए, पूरा दिन में से घटा दीजिए और आपका आंसर आ गया कि एक बट्टा आठ भाग भरने में कितना दिन लगेगा, तो तेरह दिन लगेगा। तो क्या दोस्तों वास्तव में आसान है कि नहीं? कुछ नहीं करना है, कहीं नहीं जाना है। आपको जो दो ऑप्शन दिया हुआ है कि कितना भरना है और कितना दिन में भर जाता है, इसी के आधार पर आप आसानी से सवाल को हल कर सकते हैं। आइए, ये तो था टाइप वन प्रकार का सवाल। आइए आप देखते हैं टाइप टू प्रकार के सवाल को। अब यहाँ देख रहे हैं, यहाँ टाइप टू प्रकार का सवाल दिया हुआ है और इसमें सवाल आपका है कि एक टोकरी में कुछ फल है, एक टोकरी में क्या है, कुछ फल है। प्रत्येक दिन फलों की संख्या दो गुनी हो जाती है तथा टोकरी पंद्रह दिनों में पूरा भर जाती है, तो टोकरी के चार गुना फल कितने दिनों में हो जाएगा? वहाँ आधी पूछ रहा था या एक बट्टा आठ पूछ रहा है, यहाँ पूछ रहा है कि आठ चार गुनी कितने दिनों में हो जाएगी। यह भी बेहद आसान है, कुछ नहीं करना है, आपको लेना है पूरा कितना दिन में हो रहा है, तो पूरा पंद्रह दिन में, और चार गुना कह रहा है, चार गुना, तो आप देखना है यह चार चार क्या है, तो दो के पावर दो है, तो यही जो पावर दो है इसको हम क्या करेंगे, पूरा दिन में से पूरा दिन में इस दो को जोड़ देंगे तो टोटल आ गया पंद्रह दो सत्रह। तो चार गुना टोकरी के चार गुना कितने दिनों में हो जाएगी, सत्रह दिनों में। जब आधी या कम कहे करने के लिए तो आपको क्या करना है, इसका पावर निकाल के और उसको क्या करना है कि पूरा दिन में से घटा देना है। लेकिन जब कहे दो गुनी चार गुनी या आठ गुनी कितने दिन में हो जाएंगे, तो क्या करना है, आपको पावर तो निकालना है और उसको क्या करना है, यहाँ पर आके ऐड कर देना है, जोड़ देना है और कुछ नहीं करना है। आइए एक और सवाल देखते हैं, इससे थोड़ा ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। सवाल है कि एक टोकरी में कुछ फूल है, प्रत्येक दिन फूलों की संख्या दो गुनी हो जाती है तथा टोकरी बीस दिनों में पूरा भर जाती है, तो टोकरी के आठ गुनी फूल कितनों दिनों में हो जाएंगे? कितना गुना कर रहा है, तो पूरा कितने दिनों में भर रहा है, तो पूरा भर रहा है आपका बीस दिन में। कितने दिन में, बीस दिन में। और कह रहा है आठ गुनी, तो आठ गुनी है, कह रहा है आठ गुनी। आपको कुछ नहीं करना है, आठ को क्या करना है, आपको दो के पावर में लेना है, दो दूनी चार दूनी आठ, या इसको हम कहें तो दो पर पावर कितना आ गया, तीन आ गया। तो आपका आंसर हो जाएगा बीस प्लस तीन, मतलब तेईस दिन में, और क्या होगा, टोकरी के आठ गुनी फूल हो जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा कि इस ट्रिक के माध्यम से टोकरी और फूलों से संबंधित किसी भी सवाल को आप आसानी से हल कर सकते हैं, इसमें कहीं से कोई डाउट नहीं है। आप कितना भी बड़ा सवाल है और कितना भी सवाल है उसको आप हल करते जाए और आप पचास सौ सवाल को आप पाँच से दस मिनट में हल कर सकते हैं। इस टाइप के सवाल को आप रीजनिंग और मैथ, मेंटल मैथ का बुक ले लें और उसका आप इस ट्रिक के माध्यम से बनाए, टोटल आपका सॉल्व हो जाएगा। इसका कुछ और भी है लॉजिकल सवाल, उसका भी वीडियो हम बाद में बनाने जा रहे हैं। तो इसके लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।